ओम शांति। आज हम इस संसार में देख रहे हैं, खेल जगत में सभी का बहुत बहुत इंटरेस्ट बढ़ता जा रहा है। एक तरफ ये बहुत सुंदर मनोरंजन का साधन है, लेकिन आज के वातावरण में दुनिया में जिस तरह से बुराइयां बढ़ रही हैं और वैल्यूज़ का पतन हो रहा है हमारे मूल्यों का, तो इससे मानसिक तनाव बढ़ता जा रहा है। वैसे खेल खेला जाता है अपने मानसिक तनाव को दूर करने के लिए, लेकिन आज हम देख रहे हैं हमारे जो भी खिलाड़ी हैं, हार और जीत का खेल जानते हुए भी बहुत स्ट्रेसफुल कंडीशन में खेलते हैं, घबरा जाते हैं और हार खा लेते हैं। लेकिन अगर हम अपना मनोबल बढ़ाएं और अपनी विजय को निश्चित सामने देखें कि विजय मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मेरी अवश्य विजय होगी, अपने लक्ष्य को सामने रखते हुए, अपने लक्ष्य में निश्चय रखते हुए हम जब खेल खेलेंगे और उसमें भी हमारा मन एकाग्र हो, क्योंकि एकाग्रता से ही हमें सफलता मिलती है। आज मनुष्यों की मन का तनाव बढ़ने के कारण मन विचलित होता रहता है, इधर उधर भटकता है, जिस कारण से वो जो प्राप्त करना चाहते वो प्राप्ति नहीं होती है और जीवन में निराशा बढ़ती जा रही है। हम इस दुनिया को भी, इस जगत को भी एक खेल कहते हैं। ये दुनिया भी एक खेल है जिसमें हार और जीत, सुख और दुख का ये खेल चलता ही रहता है। हार में भी अगर हम मन से ना हारें, क्योंकि मन से हारे हार है, मन से जीते जीत है। मन से कभी नहीं हारना चाहिए। मनुष्य को मनोबल कैसे बढ़ाएं उसका ज्ञान नहीं होने के कारण वो तरह-तरह से अनेक साधनों में जुटा हुआ रहता है। लेकिन अगर हम अपना मानसिक तनाव दूर करके अपने मनोबल बढ़ाने के लिए मेडिटेशन का अभ्यास करेंगे, अवश्य ही हमारी टीम सदा जीतेगी और भारत विजयी कहलाएगा। हमेशा भारत की विजय ही होती है। तो कल ही हमने विजयदशमी मनाई, ये भी हमारे विजय का यादगार पर्व है।
तो आप हमेशा अच्छे अच्छी बातों को अपने मन में रख करके उन अच्छी बातों का चिंतन कहें या सकारात्मक चिंतन मनुष्य के मन को सशक्त करता है। और जितना हम नकारात्मक चिंतन करते हैं अपने बारे में या अनेक दूसरों के बारे में, हमारा मन कमज़ोर होता है। इसलिए मन को सशक्त करने के लिए हम स्वयं को आत्मा समझकर परमपिता परमात्मा से हम अपने मन को सदा जोड़ करके इस मेडिटेशन के अभ्यास को जारी रखेंगे तो अवश्य आपकी विजय होगी। हमारे पास यहाँ पास में ही बैडमिंटन एकेडमी है, बहुत से स्टूडेंट्स आते हैं, योग सीखते हैं और जब खेलने के लिए जाते हैं तो भी यहाँ मेडिटेशन रूम में बैठ कर के परमात्मा से आशीर्वाद प्राप्त करते हैं और विजय प्राप्त करने के बाद भी वो फिर परमात्मा को thanks देने के लिए भी आते हैं और कहते, दीदी सचमुच हमने ये मेडिटेशन के अभ्यास से देखा कि हमारा मनोबल हमेशा कायम रहा और हमारी हमेशा विजय होती रही। छोटे-छोटे बच्चे भी आज हम देख रहे वो बहुत उन्नति के शिखर पर पहुंचे हुए हैं। तो इस तरह से हम सब भी इस दुनिया में खिलाड़ी हैं, खेल है, हार भी निश्चित है, लेकिन हार में कभी हम मन से ना हारें, क्योंकि हार में भी अपनी जीत को देखिए। कभी-कभी हम एक बार हारते हैं और अनेक बार जीत जाते हैं, पर हम अनेक बार की जीत को भूल करके एक बार की हार पर ही अपने मन को टिका लेते हैं। अर्थात हमें नेगेटिव ज़्यादा आकर्षण करता है, पॉजिटिविटी में हमारा मन जाता नहीं है। आज दुनिया में आप देख लीजिए, नेगेटिव वातावरण होने के कारण जितनी भी बीमारियां हैं, चाहे वो मानसिक हो या तन की हो, बीमारियों का कारण भी मनुष्य का नकारात्मक चिंतन कहें, नेगेटिव थिंकिंग, मन कमज़ोर होने के कारण तन भी कमज़ोर हो जाता है। और मनोबल है तो मनुष्य कैसी भी परिस्थितियों में विजयी बन जाता है, क्योंकि हमने देखा है कोरोना के समय पर भी हमारे राजयोगी भाई बहनें भी इसमें प्रभावित हुए, हमें भी हुआ, लेकिन हमने अपने मनोबल को नहीं हट घटाया। हमने सोचा कुछ भी होगा, अगर जन्म है तो मृत्यु निश्चित है, मृत्यु को हम विजय प्राप्त कर सकते हैं इस मेडिटेशन के द्वारा। बीमारी आई है तो जाएगी भी, लेकिन अगर हम सोच लें कि मैं पता नहीं बचूंगी या नहीं बचूंगी, तो मनुष्य अवश्य उस नेगेटिव चिंतन के कारण बहुत से लोग डर से मर गए।
तो कभी-कभी डर से भी हमारी हार हो जाती है। हम निर्भय रहें, हम अपने अंदर उन मूल्यों को बढ़ाएं जो हमारे साथ चलने वाले हैं। हम चाहे मेडल जीतें या ना जीतें, लेकिन भगवान के दिल को जीत लें। हम अपने व्यवहार से अपने साथियों के दिल को जीत लें। और मनुष्य यह भी जानता है कि आशीर्वाद, दुआएं जो है मनुष्य को हमेशा आगे बढ़ने के लिए मदद करती हैं। तो सफलता के लिए हम हर एक से दुआएं प्राप्त करके जरूर जाएं, क्योंकि हम शास्त्रों में भी कहानियां सुनते हैं कि राम जी ने भी शिव परमात्मा से आशीर्वाद प्राप्त किया तो उनकी विजय हुई। तो जो भी आशीर्वाद लेते हैं, अर्थात मेडिटेशन का मतलब क्या है कि हम परमात्मा की आशीर्वाद को सदैव अपने साथ रखें और जिनके साथ परमात्मा है उनकी सदा विजय होगी ही। क्योंकि हम पांडवों की भी जीत का कारण सुनते हैं, कौरव अक्षौहिणी सेना होते हुए भी हार गए, लेकिन पांडवों के साथ भगवान का साथ था, अर्थात उनके मन में पॉजिटिविटी थी, वो किसी के लिए भी नेगेटिव नहीं सोचते थे, तो वही विजयी हुए। हम औरों के लिए भी नहीं सोचे कि वो हारे और मैं जीतूं, लेकिन अपना लक्ष्य हुए मुझे जीतना है, मुझे विजयी बनना है। इसलिए किसी की हार को भी हम क्यों मन में लाएं कि वो हारे और मैं जीतूं। लेकिन अगर कोई जीतता है, अपनी हार को भी खुशी से स्वीकार करे। कल हमने जीता, आज कोई और टीम जीत रही है, उसको भी हम खुशी से स्वीकार करें। ये है शुभ भावना, शुभ कामना, जो हम आज दुनिया में दिल से किसी को देते नहीं हैं। आज सिर्फ मनुष्यों के अंदर बहुत ज़्यादा जो है एक दूसरे को कार्ड देना या मैसेजेस देना या सुंदर सुंदर गुलदस्ते देना, ऊपरी ऊपरी जो हम दिखावा करते हैं, लेकिन ये शुभ भावना दिल से आती है, शुभ कामना भी दिल से आती है। भले आप कार्ड नहीं दो, लेकिन दिल से अगर किसी को हम दुआ देते हैं, वो दुआएं हमारे साथ भी रहती हैं। हम अगर औरों को आगे बढ़ाते हैं, भगवान हमें आगे बढ़ा देता है। हमेशा हम सबके शुभ चिंतक बनकर रहें। ये शुभ चिंतक की भावना, शुभ चिंतन और शुभ भावनाएं हमारे जीवन में सफलता का आधार हैं।
तो इसलिए हम और इधर उधर कोई रास्ते ना पकड़ें कि हमें पैसा मिले उसके लिए हम ये करें, या कई बार हारने के लिए भी लोग पॉलिटिक्स खेल रहे हैं। ये जो भी दुर्गुण है अगर हम अपने जीवन से निकाल दें, हमारा भारत फिर से स्वर्णिम भारत बनेगा और हमें बहुत सारे मेडल्स प्राप्त हो सकते हैं। तो आप सबको हमारी शुभ भावना और शुभकामना स्वीकार हो। हम यही कहेंगे, हमारे इस खेल जगत के सभी भाई बहनें जो भी खेलते हैं वो सदा परमात्मा की याद में खेलें, मेडिटेशन से अपने मन को एकाग्र करें और आपको हमेशा अपने जीवन में सफलता प्राप्त हो। ओम शांति।